ओनलाइन क्लास लेने के लिए मैं परचेज के हूँ एक pen tablet यह pen tablet मुझे online class लेने में काफी help करेगा मैं इस वीडियो में बताऊंगा यह pen tablet कैसे काम करता है और online class लेने में इसका कैसे use करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं हूं सुनिल कुमार मैं इस pen tablet को परचेज किया हूं अमिजन से यह मुझे मिला 3,700 रूपीज में आप जब इस वीडियो को देख रहे हैं हो सकता इसका प्राइस से कुछ कम या कुछ ज़्यादा हूं यह तीन साइज में आता है मैं स्मॉल साइज को परचेज किया हूं इसके अलावा मेडियूम साइज और लार्ज साइज में भी एवेलबल है यदि कोई टीचर इस वीडियो को देख रहे हैं और ऑनलाइन क्लास लेने के परपस से इस पैन टेबलेट को परचेज करना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं आप वहाँ पर क्लिक करके इसको बाई कर सकते हैं या फिर आप उन-लाइन कंपेर कर लें जहां पर आपको प्राइस कम लगे आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं दोस्तो वरतमान समय में ओन-लाइन क्लास करकेया रहरा है अधिकांस टीचर उन-लाइन क्लास लेना शुरू कर दिये हैं यदि आप आप online क्लास लाइव लेना चाहते हैं तो powerpoint presentation से live class लेना काफी आसान होता है और powerpoint presentation में इस pen tablet का काफी यूज होता है मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि इस box के अंदर क्या क्या है और इसका कैसे यूज करते हैं इस pen tablet में सबसे पहले उपर लिखा हुआ one by vacuum ये vacuum company का pen tablet है और ये pen tablet का figure बना हुआ है यहाँ stylus का figure बना हुआ है जिस stylus से हम लोग लिखते हैं ये paint जैसा use होता है अब इस box के अंदर हम लोग देखते हैं कि इस box के अंदर है क्या तो सबसे पहले इस box को निकालते हैं तो यहाँ पर एक और box है अब इस box को जब उपेन करते हैं तो इस box के अंदर सबसे पहले आपको मिलता है pen tablet यह जो pen tab है इस pen tab को हम लोग निकाल लेते हैं और इस pen tab को यहाँ से हम लोग खोलते हैं यह एक plastic के अंदर है और इसको open करने के बार यह एक pen tablet मिल गया front side जो है वो black color का है और back side जो है वो red color का है यहाँ पर भी इस product के बारे में कुछ description लिखा हुआ है यह working area है यहाँ पर आपको dotted point दिख रहा होगा यह dotted point ही working area होता है इसी पर हम लोग लिखते हैं अब देखते हैं आगे इस box में और क्या क्या है तो एक important चीज इसमें यह है जिसको stylus करते हैं जिसको pen है यह इस pen से हम लोग लिखते हैं उस pen tablet में यहां पर दो button दिया हुआ है और आगे front side में नीव लगा हुआ रहता है यहां पर तो इस pen tablet को इसमें रखने के लिए भी एक space दिया हुआ है यहां पर इसको हम लोग रख सकते हैं इसको यहां से attach कर देंगे तो यह इस तरीके से आ जाएगा और अब हम लोग आगे देखते हैं कि इस box में और भी क्या क्या चीज है तो यहां पर आपको मिलेगा एक data cable USB cable और इसी के अंदर एक plastic में यह क्या रखा हुआ है हम लोग देखते हैं इसके अंदर जो है वह एक नीव removal tool है यह जो है नीव removal tool है और यहां पर इसमें तीन आपको नीव मिल जाएगा यहां पर आप देख पा रहे होंगे यह तीन नीव है और इस नीव यूज करते हैं लोग stylus में जो pen है लिखने वाला उसमें पर आसरे यूज करते हैं तो कैसे यूज करते है जड़ा देखिए सबसे पहले इस पैन टेबलेट में जो पैन दिया हुआ है उस स्टैलेस में जो सामने नीव लगा हुआ है इस नीव को अगर यह खराफ हो जाता है तो आप इसको रिमूट करके दूसरा डाल सकते हैं और यह नीव रिमूबल टूल है इसमें आप देख र इस नीव को फिर यहां पर आप डाल सकते हैं यह जो नीव है इसको डालने के लिए आपको कुछ करना नहीं है विसेश यहां पर सिर्फ इसको पूस कर देना है डाल करके तो यह नीव चला गया इसके अंदर में और देखते हैं आगे क्या है अभी हम लोग इसको साइड लिखा हूँ है तो मैं इसके बारे में बताऊंगा कि कैसे यूज करता हूं और इसका जो दूसरा चोर है दूसरा चोर को आपको connect करना है pen tablet से तो pen tablet में आपको यहाँ पर दिया हुआ है connect करने के लिए इस portion से में इसको attach करना है इसको connect करना है और यह pen tablet जो है वह काफी हलका है क्योंकि इसमें battery नहीं होता है यह without battery काम करता है आप देख रहे हैं जैसे connect किये हैं उसके बाद यहाँ पर एक light जल गया है और यह जो light जला है इससे इसका मतलब निकल गया कि वह connect हो चुका है अब यह connect हो चुका है अब हम लोग को करना क्या है जो मैं अभी paper दिखा रहा था उस paper में यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसको connect करने के बाद wacom.slice.start.on पर क्लिक करना है गुगल पर आप जाए और गुगल पर इसको क्लिक किजिए तो चलिए अब हम लोग जाते हैं computer पर एक और चीज pen tablet में पीछे साइड यह 4 points दिया हुआ है यह rubber का है यह क्या करता है इसको यहाँ पर हिलने डूलने से बचाता है यह fix हो जाता है यहाँ पर ताकि यह हिलेगा डूलेगा नहीं तो आसान होगा लिखने में अब चलते हैं हम लोग अपने computer के screen पर और मैं यहाँ पर google पर type करता हूँ वेकम.com और उसके बाद slicestarter.on तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो first में आ रहा है one by welcome how to setup and get started इस पर आप क्लिक कीजिए इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्या खुलता है चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है getting started with your one by welcome नीचे हम लोग जाते है follow the step below to setup your one by welcome जो pen tablet है उसको setup करने के लिए यहाँ पर जो कुछ instruction दिया है उसको follow करना है सबसे पहले यहाँ पर तीन step है first step में है plug the USB cable into your tablet and computer यह हम लोग काम कर चुके हैं first step second step में download and install the driver अब एक driver यहाँ पर install करना पड़ेगा और third step में restart and follow on a screen setup instruction तो उसके बाद फिर restart करना पड़ेगा हम लोग यहाँ पर download करते हैं ड्राइवर को दो हैं यहाँ पर एक windows और Mac के लिए मेरा laptop जो है वो windows का है तो मैं windows पर click करता हूं windows पर click करने के बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं यह download हो चुका है बहुत कम size का है तुरण डाउनलोड हो जाता और download करने के बाद इसको मैं open करता हूँ open करने के बाद चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ पर क्या खुलता है एक permission मांग रहा है मैं yes कर देता हूँ और उसके बाद यह install हो रहा है install होने में कुछ time लगेगा जब install हो जाएगा तो अभी यहाँ पर एक instruction मैं accept कर लेता हूँ इसको और अब यह installation शुरू हो चुका है जब install हो जाएगा तब हम लोग देखेंगे कि क्या होता है थोड़ा सा time लग रहा है install होने में अब यह install हो चु तो restart करना पड़ेगा restart करने के बाद ही यह proper तरीके से काम करेगा तो चलिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पर restart कर लेते हैं अब मेरा laptop restart हो गया है और यहाँ पर आप देखिएगा तो calibration का एक icon बन गया है यह driver install करने के बाद ही pen tablet प्रोपर तरीके से काम करेगा तो driver तो हम पर install हुआ है और क्या है यहां पर तो वेकम टाइप करने के बार यहां पर वेकम desktop center आया है तो मैं इस पर क्लिक करता हूं और देखता हूं यहां पर क्या खुलता है यहां पर एक my device में one by वेकम आ चुका है driver अपडेट यहां पर लिखा हुआ है यह backup setting है यहां अपडेट है यहां support है one by वेकम पर क्लिप करने के बाद देखे pain setting यहां पर आ रहा है तो pain setting आपको करने की जरत हो सकता है यहां पर हम लोग अभी कुछ नहीं करते हैं जो by default है वहीं यहां पर रखते हैं मैं बताया था कि दो बटन होता है यह stylus में तो stylus में जो दो बटन है वो first button और second button बटन पर क्या use करना है वो यहां पर already by default में है right click एक उपर वाले बटन पर और नीचे वाले बटन पर squirrel है आप इसको change भी कर सकते हैं अपने अनुसार तो मैं अभी change नहीं करता हूँ जो by default है मैं उसी को रखता हूँ और देखता हूँ कि यह आप कैसे काम करता है अब हम लो one note को open करते हैं और one note पर किस तरीके से यह काम करेगा उसके बारे में हम लोग देखेंगे अब यह one note खुल गया है one note में हम लोग draw पर जाते हैं तो draw पर यहां पर आपका first में eraser आ रहा है और कुछ paint different different color का मिल रहा है यहां पर आपको highlighter मिल रहा है यह pencil मिल रहा है तो मैं किसी पर आ गया आप कुछ भी लिख सकते हैं इस तरीके से मान लिजे मैं 2x plus 3y equal to 5 mathematical equation लिख रहा हूं या sin square theta plus cos square theta equal to 1 यह एक identity मैं लिख रहा हूं तो इस तरीके से आप कुछ भी यहां पर लिख करके पढ़ा सकते हैं पहले से आप PPT में भी SI काम कर सकते हैं PPT में अगर बना हु देखे सट्रैंट में यहां पर यह वरकिंग अरिया है आप अगर होगे होगे और यहां पर लिखेंगे और सबसे पहले होगे मैं और यह राइट साइड के कॉर्णنर में अपने आप चला जाएगा यहाँ पर अगर कुछ लिखते हैं तो बीच में आयगा यहाँ पर आप देखने तो इस तरीके से आपको कैलिब्रेशन हो चुका है और आपकुछ में लिख सकते हैं यहाँ पर जैसे मैं यहां पर अपना नाम लिखता हूं आप देख रहे हैं मैं यहां पर लिख रहा हूं अपना नाम सुनेल कुमार तो यह इस तरीके से आ रहा है और इस पेन को जितना प्रेस कीजिएगा उतना यह बोल्ड होगा देखिए अभी बोल्ड नहीं है लेकिन मैं तो यहां पर यहां पर मूव कर रहा हूं तो यह क्रसर जो है वह अपने आप मूव हो रहा है टच करने की जरूत नहीं है बहुत ही सिंसेटिव होता है यह स्टैलस तो यहां पर मैं उपर जैसे ही मूव कर रहा हूं यह मूव होते जा रहा है और जब मैं लिखना शुरू करता हूं जैसे 2x plus 3y तो यहां पर यह लिखा रहा है और यहां पर टच किये जब यहां पर मूब करता हूं तो इस तरीके से आप इस pen tablet का यूज कर सकते हैं मैं इस वीडियो में इस pen tablet की पूरी जानकारी दे दिया हूं अगर आप टीचर है और इस pen tablet का यूज करना चाहते हैं online class के लिए तो आप पर्चेज कर सकते हैं मैं link भी दे चुका हूं description में आप वहां से भी क्लिक करके पर्चेज कर सकते हैं और यह वीडियो वीडियो आपको कैसा लगा अगर कोई भी confusion है तो आप comment box में लिखें अगर वीडियो पसंदार है तो जरूर लाइक करें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किए तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकोन को भी आउन कर लिजे ताकि latest वीडियो